हम लोग adjective के kinds को study कर रहे थे, types को study कर रहे थे, उसमें हम लोग adjective of quality को देखेंगे, adjective of quantity को देखेंगे, adjective of quality, quality का मतलब क्या होता है, quality का मतलब होता है उसका गुण, और quantity का मतलब क्या होता है, quantity का मतलब होता है, मात्रा, तो अजेक्टि वफैंटी क्या बताता है अजेक्टिव वक्वाइटी बताता है विच ऑखोंस kौलिटी क्रवं क्या स्वाइब तो अगों क्या है हैं। हम लोगों ने वोकेब्लरी में देखा था रावन के हाने वीष वर्चू विस्द रोगों यहां rocket था, greed था, pride था, तो यह सब किस में आएगा, adjective of quality में आएगा, कि जब वो noun और pronoun की quality को क्या करते हैं, address करते हैं, quality noun और pronoun की भारे में extra information देते हैं, वो extra information क्या होती है, उसकी qualities होती है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, adjective of qualities बोलते हैं, तब यहां पर हम लोग देखे, my grandfather has, has हमा possessive हो गया, तो grand father के पास है, लेकिन क्या है, कुता है, कुता क्या हो गया, हमारा noun हो गया, तो noun के बारे में additional information यह क्या दे रहा है, कि वोuitar कैसा है, black है, वैसे ही the ground, the ground हमारा क्या हो गया, नाउन हो गया, लेकिन वो कैसा है, muddy, का मतलब की चढ की परा हुआ हुआ, शिवाजी शिवाजी क्या हो गया हमारा नाउन हो गया और किंग भी हमारा क्या हो गया नाउन हो गया लेकिन वह राजा थे शिवाजी कैसे थे यह जो यह वो क्या हो जाएगा हमारा यह हो जाएगा वाइस हमारा क्या हो जाएगा वाइस हमारा हो जाएगा अड्जेक्टिव कि वो क्या है बड़े ही चालाग थे बड़े ही बुद्धिमान थे लेंग्वेज क्या हो गया हमारा नाउन हो गया लेकिन डिफिकल्ट हमारा क्या हो जाएगा डिफिकल्ट हमारा अड्जेक्टिव हो जाएगा क्यों क्योंकि यह क्या बता रहा है लेंग्वेज के बारे में ह उसकी गुन हो गई, quality हो गई, ground के सा है, muddy है, muddy मतलब teacher से बारा हुआ है, उसकी क्या हो गई, demerit हो गई, और उसके जो grandfather है, उसके पास क्या है, काला गुत्ता है, काला गुत्ता क्या हो गया, उसका, black क्या हो गई, उसकी merit हो गई, उसकी क्या हो गई, quality हो गई, तो जो quality के बारे मेरिट-дemeーテट के बारे में गुण आउगुण दो कवारे में और किसी चीज के बारे में आपको बताता है कोई नाउन के विवार के बारे में बिताता है और मात्रा सूचक शब्द जुमने से क्या है उसके बारे में हम लोगो मापतोल के बारे में पता चलता है तो जिन वर्ट से जिन शब्दों से हमको मापतोल के बारे में पता चलता है वर्ट के बारे में पता चलता है उनको हम लोग क्या बोलते अड्जक्टिव क्वांटिटी मात्रात्मत विशेशन उसको हम लोग कहते हैं तब यहाँ पर कुछ वर्ट्स दे रखें जिनसे हम लोग को क्या है मात्रा के बारे में पता चलता है sufficient, परियाप, all, सभी, insufficient, अपरियाप, all, सारा, much, little, some, enough, any, यह सारे क्या है, हमारे शब्द दे रखें, जब भी यह किसी noun के आगे जुड़ते हैं, तो वो noun के आगे जुड़ने के बाद क्या हो जाता है, वो noun की मात्रा के बारे में बताते हैं, कि noun किस मात्रा में हैं, तो यह जब भी किसी noun के आगे जुड़ेंगे, इन शब्दों को हम लोग क्या कहेंगे, इन शब्दों को हम कहेंगे, adjective of quantity, मात्रा, सूचक, विशेशन, तम लोगे हम देखते हैं, I have little money to spend, अब money हमारा क्या हो गया, money हमारा noun हो गया, वैसे ही she had much patience, patience हमारा क्या हो गया, noun हो गया, he does not have enough time, time हमारा क्या हो गया, noun हो गया, she is a lady of great courage, तो courage हमारा क्या हो गया, courage हमारा noun हो गया, अब इसके आगे हम लोगों क्या करना, adjective लगाना है, adjective हमने क्या लगाया, हम लोगोंने लगाया, little, इसके आगे क्या लगाया, much, इसके आगे हम लोगोंने क्या लगाया, enough और इसके आ little money to spend कि मेरे पास पैसा कैसा है कम है कम पैसा है खर्चने के लिए तो लेटिल क्या कर रहा है हमारा मात्रा के बारे में बता रहा है कैसी मात्रा कम अब यहां पर she has much patience to bear the loss कि उसके पास क्या है much she has, उसके पास much मतलब बोलेंगे कि उसके पास इतना धेरिया है कि वो उसका जो नुकसान हुआ है उस नुकसान को क्या कर सके सहन कर सके उसके उसके पास she does not have enough time उसके पास क्या परियापत समय नहीं है कि वो अपनी पढ़ाई कर सके और she is a lady of great courage वो उसके पास क्या अत्यदिक सहस वाली महिला है ति यहां आप देखोंगे तो सारे noun के adjust आगे क्या लगा है noun के आगे मात्रा सुचक शब्द का प्रयोग हुआ है तो मात्रा सुचक शब्द लगने से यह क्या हो गया? adjective of quality हुए और उपर भी क्या हुआ है? जितने भी हमारे noun है, noun के पहले क्या हुआ है? नाउन के पहले हमारा जो है वो quality बताने वाले शब्दों का प्रयोग हुआ है लेकिन इसके exact आगे नहीं है adjective of quantity में क्या हो रहा है कि नाउन के exact आगे जो है मात्रा सुचक शब्दों का प्रयोग हो रहा है तो उनसे हम लोग क्या है measurement के बारे में quantity के बारे में मात्रा के बारे म पता चल रहा है